नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। और इस समय जो खबर आ रही है वो दरअसल Pakistan से जुड़ी हुई है। जिस तरीके से वहां पर वर्तमान सरकार यानी कि इमरान खान का तख्ता पलट किया जा रहा है और इमरान खान का ये आरोप है कि अमेरिका और Pakistan पाकिस्तानी सेना मिलकर इमरान खान का तख्ता पलट करना चाहती है, जिसके बाद उन्होंने कल रात को Pakistan को संबोधित करते हुए अपना संबोधन किया, जिसमें कि उन्होंने तकरीबन तीन बार से भी ज़्यादा बार भारत की तारीफ की, पीएम Modi की जो विदेश नीति है उसकी तारीफ की, साथ ही भारत को एक खुददार देश बताया और कहा कि भारत पर कि कोई आंख उठाने की ज़रूरत नहीं करता। वहीं इसके जवाब में जहां इमरान खान ने भारत की जमकर तारीफ की, तो वहीं जो विपक्ष पार्टी की नेता हैं मरियम Nawaz Sharif, उन्होंने अपना रिएक्शन दिया और साथ ही इमरान खान की पूर्व पत्नी रेहम ने भी इस पर रिएक्शन दिया और मरियम नवाज ने कहा कि अगर इमरान खान को भारत की विदेश नीति और भारत की नीतियां और भारत सरकार इतना पसंद है तो वो भारत में क्यों नहीं चले जाते। इस तरीके की सलाह मरियम नवाज ने दी है। आपको बताते हैं कि ये पूरी खबर क्या है विस्तार से। सुप्रीम कोर्ट के अविश्वास प्रस्ताव पर वोटिंग कराने के फैसले के बाद शुक्रवार को पहली बार इमरान खान ने अपने देश यानी कि Pakistan को संबोधित किया। इमोशनल स्पीच में खान ने तीन बार भारत का जिक्र किया, दो बार उसे खुददार देश बताया, तो वहीं एक बार ईवीएम को भी सराहा, अमेरिका को फिर कोसा और उसे Pakistan के खिलाफ साजिश करने वाला बताया। वहीं Pakistan मुस्लिम लीग नवाज की नेता मरियम Nawaz Sharif ने भारत की तारीफ करने पर प्रधानमंत्री इमरान खान पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि पीएम इमरान को किसी और ने नहीं बल्कि उसकी अपनी पार्टी ने घर भेजा है। अगर उन्हें भारत इतना ही पसंद है तो वे Pakistan को अकेला छोड़कर वहीं क्यों नहीं चले जाते। वहीं विपक्ष के नेता और Nawaz Sharif के भाई Shahbaz Sharif ने आरोप लगाया कि इमरान खान आवाम से झूठ बोल रहे हैं। उन्होंने कहा कि सत्ता से चिपके रहने वाला व्यक्ति स्वाभिमानी नहीं बल्कि स्वार्थी होता है। दरअसल एक दिन पहले ही इमरान खान ने आवाम को संबोधित करते हुए भारत की शान में कसीदे पढ़े। इमरान खान ने कहा कि भारत हमारे साथ ही आज़ाद हुआ था, भारत से मुझे काफ़ी इज्जत और प्यार मिला है, भारत खुददार कौम है।
कभी किसी की जरूरत नहीं कि वहां ऐसी बात कर सके। किसी सुपर पावर की इतनी हैसियत नहीं कि भारत अमेरिकी प्रतिबंधों के बावजूद रूस से तेल खरीदने जा रहा है। यूरोपीय संघ के राजदूतों ने Pakistan को चिट्ठी लिखकर रूस के खिलाफ बयान देने को कहा था, लेकिन उनकी हिम्मत नहीं थी कि ऐसी चिट्ठी भारत में लिखते। आपको बता दें कि मरियम नवाज ने ट्वीट कर कहा कि पीएम इमरान को किसी और ने नहीं बल्कि उनकी अपनी पार्टी ने घर भेजा है। अगर आप भारत को इतना पसंद करते हैं तो फिर आप वहां क्यों नहीं चले जाते और Pakistan को अकेला छोड़ देते। मरियम ने आगे कहा कि भारत के विभिन्न प्रधानमंत्रियों के खिलाफ कुल 27 अविश्वास प्रस्ताव पेश किए गए और किसी ने भी पीएम इमरान की तरह देश के संविधान का शोषण नहीं किया। उन्होंने कहा कि भारत अटल बिहारी वाजपेयी केवल एक वोट से हार गए और सरकार से इस्तीफा दे दिया, लेकिन इसके ठीक उलट आप वो है जिसे संविधान और पूरे देश को बंधक बना लिया है। इमरान की पूर्व पत्नी और मुखर आलोचक रेहम खान ने भी तंज कसते हुए कहा कि इमरान खान ने अचानक भारत के लिए प्रचार करने का फैसला लिया है। उन्हें ये महसूस हो गया है कि अब वो इस बार नहीं जीतने वाले, जिसकी वजह से वो ऐसा कर रहे हैं। बता दें कि शुक्रवार को इमरान खान ने राष्ट्र को संबोधित किया और एक बार नहीं और एक बार फिर भारत की प्रशंसा की, क्योंकि उसने अपने पड़ोसी देश को खुददार कौम करार दिया। आपको बता दें कि ये पहली बार नहीं है जब इमरान खान ने भारत की तारीफ की हो। जब से Pakistan में राजनीतिक उथल-पुथल शुरू हुई है, इमरान खान ने भारत पर अपना रुख बदल लिया है। वहीं BJP नेता नवीन कुमार जिंदल ने इमरान खान का संबोधन वीडियो Twitter पर शेयर करते हुए लिखा कि कांग्रेसियों, आपियों, वामियों, खुद देख लो Modi जी के नए भारत की कहानी, अपने आका इमरान खान की जुबानी। वहीं पाकिस्तानी पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री और विपक्ष के नेता Shahbaz Sharif ने इमरान खान पर निशाना साधते हुए कहा कि सत्ता से चिपके रहने वाला व्यक्ति स्वाभिमानी नहीं बल्कि स्वार्थी होता है। उन्होंने कहा कि इमरान खान संसद, संविधान और न्यायपालिका पर हमला कर रहे हैं क्योंकि वह सत्ता खोने के बाद दुख में डूब चुके हैं। उन्होंने दावा किया कि पाकिस्तानी प्रधानमंत्री वोटिंग से पहले ही अविश्वास प्रस्ताव की सफलता की घोषणा कर चुके हैं। बता दें कि Shahbaz Sharif ने कहा कि इमरान खान नियाजी विदेशी चिट्ठी वाले दावे पर झूठे साबित हो चुके हैं, आवाम को भेड़ बकरी समझते हैं। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने तथ्यों का विश्लेषण करने के बाद ही नेशनल असेंबली के डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के फैसले को रद्द करने का ऐलान किया था। उन्होंने शनिवार को पाकिस्तानी संसद में विश्वास मत के दौरान इमरान खान को हराने का दावा भी किया है। बता दें कि आज यानी कि शनिवार को पाकिस्तानी संसद में विश्वास मत पर वोट होना है। बता दें जहां कल इमरान खान ने Pakistan को संबोधित किया और आज पाकिस्तानी संसद में विश्वास मत पर वोट होना है, तो वहीं इमरान खान ने एक बार फिर से Pakistan की आवाम से यह अपील किया है कि वो प्रोटेस्ट के लिए आए, अपने घरों से बाहर निकलें, क्योंकि उनका ये कहना है कि जो Pakistan की आवाम है अगर वो ये चाहती है कि उन्हें गुलामी वाली सत्ता नहीं चाहिए बल्कि एक स्वतंत्र सत्ता चाहिए, स्वतंत्र शासन चाहिए, लोकतंत्र का शासन चाहिए, तो उन्हें अपने घरों से बाहर निकलना होगा और इमरान खान के फेवर में प्रोटेस्ट करना होगा। वहीं इमरान खान लगातार ये दावा कर रहे हैं कि जो अमेरिका है वो साजिश रच रहा है और उसी के साथ ही साथ Pakistan की सेना है वो साजिश रच रही है और इमरान खान का तख्ता पलट कर रही है। वहीं इमरान खान ने भारत की तारीफ करते हुए कहा कि भारत में ये चीज़ें नहीं होती, भारत की जो विदेश नीति है वो बहुत ही अच्छी है और आज जितने भी दुनिया के सुपर पावर देश हैं, चाहे वो फिर रशिया हो, अमेरिका हो, वो भारत पे आंख उठाने की ज़रूरत नहीं करता और भारत के ख़िलाफ़ ऐसी साजिश करने की ज़रूरत नहीं करता जिस तरीके से अमेरिका Pakistan के ख़िलाफ़ साजिश कर रहा है। आपको बता दें कि जो सूत्र है उनका ये मानना है कि जब से यूक्रेन और रशिया का वॉर जो है शुरू हुआ था तब इमरान खान रशिया दौरे पर गए थे, जिसकी वजह से जो तमाम यूरोपीय देश और अमेरिका है वो नाराज़ हो गए थे, क्योंकि इमरान खान ने ये दिखाया था कि वो रशिया का साथ दे रहे हैं, क्योंकि अमेरिका ने तमाम तरीके के प्रतिबंध रशिया पे लगा दिए थे ताकि रशिया दुनिया से पूरी तरीके से अलग थलग हो जाए। उसके बाद इमरान खान वहाँ पे जाते हैं, वहाँ से मिलते हैं वहाँ के लीडर से, जिसके बाद अमेरिका नाराज़ हो जाता है और अमेरिका की साजिश होती है कि Pakistan का तख्ता पलट कर दिया जाए। वहीं जिस तरीके से नवीन कुमार जिंदल उनका ट्वीट शेयर करते हुए लिखते हैं और देश के जो तमाम विपक्षी पार्टी है उनको आईना दिखाते हैं कि जिस तरीके से वो आरोप लगाते थे कि पीएम Modi जो है हमेशा विदेशों का दौरा करते हैं, तो पीएम Modi ने विदेश दौरा करके ये चीज़ हासिल की कि आज जो आज का जो भारत है वो दुनिया के देशों को लीड कर रहा है और आज के भारत में किसी की आंख उठाने की ज़रूरत नहीं होती और कोई भारत के ख़िलाफ़ साजिश नहीं कर सकता, भारत के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं कर सकता। जिस तरीके से इमरान खान जो है बार बार भारत की तारीफ कर रहे हैं, तो इसके पीछे उनका क्या मकसद है? क्या उनको लगता है कि बार बार भारत की तारीफ करने से उनकी जो सत्ता है वो संभल सकती है और वो क्या फिर से प्रधानमंत्री की सत्ता पे काबिज रह सकते हैं? ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। इस खबर पे आपकी क्या राय है, हमारे साथ अपना विचार जरूर साझा करें। आगे की और भी अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।